प्यारे बच्चों, नमस्कार। मैं सूर्य प्रकाश, ADARSH VIDYA MANDIR MOUNT ABU। आज संस्कृत की ऑनलाइन क्लासेज में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। तो बच्चों, पिछली वीडियो में हमने षष्ठ पाठ सदाचार, यानी अच्छा आचार, अच्छा व्यवहार, अच्छा आचरण, तो ये पाठ पढ़ा था। तो इसमें एक, दो और तीन श्लोक पढ़े थे। पहले श्लोक में आलस्य के बारे में बताया था कि आलस्य हमारा सबसे बड़ा शत्रु है और परिश्रम हमारा सबसे बड़ा मित्र है, यानी कि जो परिश्रम करता है उसे कभी भी दुखी नहीं होना पड़ता। और दूसरे श्लोक में बताया था कि जो व्यक्ति कल का कार्य आज कर लेता है और आज का कार्य अभी कर लेता है ना, वो हमेशा सुखी होता है, क्योंकि मृत्यु कभी भी किसी की प्रतीक्षा नहीं करती कि इस व्यक्ति ने काम किया है या नहीं किया। ठीक है, तो आगे आता है तीसरा श्लोक। इसमें सत्य के बारे में बताया था कि हमें किस प्रकार से सत्य बोलना चाहिए। आज हमारा चतुर्थ श्लोक है, इसके अंदर लिखा है सर्वदा व्यवहारे स्यात्। सर्वदा का मतलब होता है हमेशा, व्यवहारे स्यात् व्यवहार में होना चाहिए। व्यवहारे का मतलब व्यवहार में, स्यात् का मतलब होना चाहिए। क्या होना चाहिए? औदार्यम, उदारता होनी चाहिए, दयालुता होनी चाहिए। और क्या होना चाहिए? सत्यता तथा, और सत्यता भी होनी चाहिए। क्या होना चाहिए? एक तो उदारता होनी चाहिए, दयालु होना चाहिए आदमी, यानी कि मन में दया का भाव होना चाहिए। और दूसरा क्या होना चाहिए? सच्चाई होनी चाहिए, झूठ नहीं बोलने वाला होना चाहिए मनुष्य। ऋजुता मृदुता चापी, ऋजुता का मतलब होता है सीधापन, जो सरलता होती है ना। एक तो मनुष्य होता है टेढ़ा, कटु, कुटिल होता है, यानी चालाक होता है, वो चालाकी नहीं होनी चाहिए, सीधा साधा व्यक्ति होना चाहिए। मृदुता, मृदुता का मतलब कोमलता, कोमल हृदय वाला होना चाहिए। चह अपि होना चाहिए, और क्या नहीं होना चाहिए? कौटिल्यम न कदाचन। और कौटिल्यम का मतलब होता है कुटिलता, न कदाचन कभी भी नहीं होनी चाहिए। हमारे व्यवहार में कुटिलता, चालाकी, हाँ चतुर होना चाहिए, बुद्धिमान होना चाहिए, लेकिन किसी के साथ भी चालाकी नहीं करनी चाहिए। चालाकी में और चतुराई में बहुत बड़ा अंतर होता है। चालाकी का मतलब होता है दूसरों को ठगना, दूसरों को धोखा देना, और चतुराई का मतलब होता है अपनी बुद्धि बल से दूसरों का भी भला करना और अपना खुद का भी भला करना। ठीक है, तो हमें चतुर बनना है, कौटिल्यम यानी कि कुटिल नहीं बनना। तो एक बार फिर से देखो इसको क्या बनता है इसका अर्थ, सर्वदा व्यवहारे स्यात्। सर्वदा माने हमेशा हमारे व्यवहार में होना चाहिए। क्या क्या होना चाहिए? सबसे पहले होनी चाहिए उदारता, उसके बाद सत्यता होनी चाहिए, उसके बाद में होनी चाहिए ऋजुता यानी कि सीधापन, मृदुता का मतलब होता है कोमलता। तो ये सारे के सारे होने चाहिए हमारे व्यवहार में। कौटिल्यम न कदाचन, परंतु हमारे व्यवहार में कभी भी कुटिलता नहीं होनी चाहिए, चालाकी नहीं होनी चाहिए। उसके बाद में आगे लिखा है श्लोक, श्रेष्ठम जन्म गुरुम चापी, श्रेष्ठम का मतलब होता है अच्छे विद्वान व्यक्ति को, जन्म का मतलब व्यक्ति को, गुरुम च अपि, गुरुम का मतलब होता है गुरु को, हमारा जो गुरु होता है, अध्यापक होता है, या फिर जो हमसे बड़ा होता है उसको। मातरम पितरम तथा, मातरम का मतलब होता है माता को, पितरम का मतलब पिता को, मनसा का मतलब होता है मन से, कर्म, कर्मणा का मतलब कर्म से, वाचा का मतलब वाणी से, यानी कि मन से, कर्म से और वाणी से, तीनों प्रकार से। सेवेत का मतलब जो सेवा करता है, सततम का मतलब हमेशा, सेवेत का मतलब सेवा करनी चाहिए, सततम का मतलब होता है लगातार, हमेशा, सदा का मतलब हर रोज, प्रतिदिन, जब तक हम लोग जीवित हैं, जब तक हमारे बुजुर्ग, बड़े गुरुजन जीवित हैं, तब तक हमें उनकी सेवा करनी चाहिए। और वो सेवा किस प्रकार करनी चाहिए? मनसा कर्मणा वाचा, यानी कि मन से, कर्म से और वाणी से हमें उनकी सेवा करनी चाहिए। एक बार फिर से इसका पूरा जो हिंदी अनुवाद है वो देखो। हमें अपने श्रेष्ठ अच्छे लोगों को, विद्वान लोगों की, गुरु माता पिता की, इन चार लोगों की, चार लोग कौन कौन हो गए? सबसे पहले होता है श्रेष्ठ। श्रेष्ठ का मतलब होता है विद्वान व्यक्ति। विद्वान व्यक्ति कौन होता है? जो किसी भी विषय में को, किसी भी विषय को मतलब अच्छी प्रकार से जानता है, चाहे वो घर का विषय हो, चाहे पढ़ाई का विषय हो, या फिर कोई व्यापार का भी विषय हो सकता है। तो उस क्षेत्र का वो पूरा विद्वान हो, उस चीज़ के बारे में वो अच्छी तरह से जानता हो, उसे विद्वान बोलते हैं। इसके बाद में आता है गुरु। गुरु हमारा गुरु होते हैं अध्यापक, और जो हमसे बड़े होते हैं उनको गुरु बोलते हैं। मातरम और पितरम, माता और पिता, इन चार लोगों की हमें सेवा करनी चाहिए। और वो सेवा कैसे? मन से, कर्म से और वाणी से, तीनों प्रकार से करनी चाहिए। ऐसा नहीं करना चाहिए कि हाथ, शरीर से, यानी कि कर्म से और शरीर से तो उसकी सेवा कर रहे हैं हम, लेकिन वा, वाचा, वाचा का मतलब होता है वाणी से, और वाणी से उसको गाली दे रहे हैं, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। और दूसरा क्या है, कर्म से उसकी सेवा कर रहे हैं, वाणी से उसके प्रति मतलब आप शब्द भी नहीं बोल रहे, गाली भी नहीं दे रहे हैं उनको, लेकिन मन सा, और मन में अगर हम उसको गाली दे रहे हैं ना, तो वो भी सेवा नहीं मानी जाती। इसलिए मन से, कर्म से और वाणी से, तीनों प्रकार से इन चार लोगों की हमें सततम का मतलब होता है लगातार, सदा का मतलब हमेशा सेवा करनी चाहिए। इसके बाद में आ गया अंतिम श्लोक। मित्रेण कलहम कृत्वा न कदापि सुखी जनः इति ज्ञात्वा प्रयासेन तदेव परिवर्जयेत। मित्रेण का मतलब मित्र के साथ, कलहम का मतलब होता है झगड़ा, कृत्वा का मतलब करके, नहीं, कदापि का मतलब कभी भी सुखी होता है जन है यानी कि मनुष्य। अपने मित्र के साथ झगड़ा करने वाला मनुष्य कभी भी सुखी नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि जो अपने मित्रों का साथ छोड़ देता है ना, तो उसको किसी का भी साथ प्राप्त नहीं होता। केवल इस संसार में एक मित्रता का रिश्ता है जो मनुष्य स्वयं बनाता है, बाकी सभी रिश्ते जन्म से ही बन जाते हैं। तो जो मनुष्य मित्र को छोड़ देता है या मित्र के साथ झगड़ा करता है, वो व्यक्ति कभी भी सुखी नहीं होता। तो हमें क्या करना चाहिए? इति ज्ञात्वा, यह जानकर, प्रयासेन का मतलब प्रयत्न करना चाहिए, कोशिश करनी चाहिए। तदेव का मतलब वह परिवर्जयत, उसको छोड़ देना चाहिए। किसको? मित्र को नहीं छोड़ना चाहिए। कलहम, कलहम का मतलब झगड़ा। जिस चीज़ को लेकर हमारे मित्र के साथ हमारा झगड़ा है, उस झगड़े को हमें छोड़ देना चाहिए। तो एक बार फिर से इसका देखो हिंदी अनुवाद, मित्रेण कलहम कृत्वा, मित्र के साथ झगड़ा करने वाला व्यक्ति कभी भी सुखी नहीं रहता। इसलिए हमें कोशिश करनी चाहिए और पूरी कोशिश करके जो झगड़ा है उस झगड़े को छोड़ देना चाहिए, यानी कि झगड़ा करने का प्रयत्न नहीं करना चाहिए। तो ठीक है बच्चों, आज हमारे ये सारे श्लोक हो गए पूरे और बाकी का जो काम है वो आएगा अगली वीडियो में। तो तब तक के लिए धन्यवाद।